नमस्कार एक बर फिर से स्वागत था आपका ओके क्रेजिट में और वोकल फॉर लोकल की इस मुखीम को आगे बढ़ाते हुए आज एक और फूड जॉइंट पहरम आए हैं यह एक फूड वैन है और लगातार हमें यह सवाल पूछे जा रहे थे कि फूड वैन का बिजनस कैस पढ़ गया है तो किस तरह से आप आत्म निर्भर बन सकते हैं और दूसरों को राय दे सकते हैं आत्म निर्भर बनने की तो आज फूड वैन के इस बिजनस के बारे में तमाम पहलों के बारे में आपको बताएंगे वीजू के इन तक देखेगा प्रसंद आया तो लाइक की है वो सब आपको दिखाएंगे तो चड़ना थोड़ा सा मेरे लिए डिफिकल्ट होगा तो आप ऐसे जैसे गाड़ी में चड़ते हैं आप ऐसी चड़ सकते हैं चलिए तो अब हम फूड़ मैं के अंदर पहुंच चुके हैं और तमाम पहलों पर बात करेंगे विनोत कुमार जी का जिनकी ये फूड़ बैन है और यकीन मानिए कई सारी food van मैंने देखी है, इतनी साफ सुत्री food van मैंने नहीं देखी है, चाहे आप फर्ष देख लीजिए, चाहे आप ये slabs देख लीजिए, सिंक देख लीजिए, हर चीज बहुत neat and clean है, हाईजीन बहुत maintain किया गया है, आप खुद करते हैं सब? हाँ जी मैं खुद करते हैं इसको बेसिक लिए तो मैं ड्राइविंग का काम करता हूँ लेकिन जैसे अब बीच में लोग्डॉन लगा हुआ तो इसका ना गाड़ी चल पाई ना कुछ था तो इस करके मेरे मन में बिचारा है क्यों ना फास्पूर का काम किया जाए इस करके म लागत आपकी लग गई लागत ये सारा काम इस ताइम है तो कोने दो लाग में तो तक पहुंज गया है अच्छा ये गाड़ी आपने बोला कि आप ड्राइविंग करते थे तो ये गाड़ी स्पेशल बनवानी पढ़ती है या कोई जो नॉमल गाड़ियां होती है वही है कि अधर है तो में एसको बोला कि मैं अधरिक सब्सक्रास ऑफ़तीं मैं पर छाइविस के बॉला अगर आप में गाड़ी ना हो ऐसा करने के लिए तो उसके पाटेश्य वाव कूआ ही आप सिरफ अकेले चलाते हैं तो आपका कितना लग जाता है जो भी चीजे आप बनाते हैं क्योंकि हम यहां देख रहे हैं मोमो, चौमे, मैगी, ओमलेड लगबग सब फास्ट फूड हैं जो पहाड में आके लोगों को पसंद आते हैं तो कितना आपका कि ख़चा महीने का आजाता है किर्चा तक तो कैसे मैंने जोड़ानी कि लेकिन फिर भी पर मन्त जो है मतलब गाडी की सेल से ही, और हजार्वरायू का समान पर ड़ी तो लाना ही पड़ता हैं किसी तरह का कोई फूड लाइसंस ले लेगा पड़ता है इसके पर महेंगी और मोमोस कॉड़र भी मिल रहा है तो लोकेशन मेंटर करती है कि आप किसी जगह पर खोले हैं जहां पर टूरिस्ट का आना जाना हो नहीं पहले हैं तो पहां पर सबसे जाद सफाई गाड़ी के अंदर आफपास में कूड़ा करकरनी होने चाहिए तो जो बरतंद होने के लिए पानी चला हुआ है जमीन से निकलता है यह पानी को फ्रेश पानी है तो पीने के लिए पानी में बहां से उसको होता है एक लास सवाल यह पूछना चाहूंगी हमारे दर्शकों के लिए जैसा कि आपने कहा कि आप पहले ड्राइविंग करते थे लेकिन फिर उसके बाद करोना के दौरान यह सब चीज़े बंद हो गई तो आपने यह सोचा कि हाय तौबा मचाने से सोचा कि हाय तौबा मचाने से क आत्मनिर्भर बना जाए तो आप यह वोकल पॉर लोकल और आत्मनिर्भर इस चीज़ को दर्शकों के सामने कैसे बताना चाहेंगे कि कैसे वह आत्मनिर्भर बन सकते हैं सबसे बड़े बात हुए मैं कि जैसे कोई भी काम करना अगर उस काम को लगन से किये जाए तो मैं तो विनोत कुमार हमारे साथ है, जिनकी ये फूड बैन है, और मैं बार बार ये बोल रही हूं कि इस फूड वैन में बहुत साब सफाई है, पालंपूर से लगबग 5 किलो मीटर्स की दूरी पर है, बाग नाला साइट पे बहुत बहुत अनेवाद आपका. Okay Credit, Business Okay है.